हेलो फ्रेंड्स, आज हम बनाएँगे गेहूँ के आटे से Meetha Cheela. इसके लिए एक कटोरी शक्कर, एक कटोरी पानी और उसी नाप से एक कटोरी गेहूँ का आटा लेंगे और इसे धीरे धीरे फेंट कर मिक्स करते जाएँगे। इसको इतना फेंटेंगे ताकि इसमें लम्स ना रहें। इसके बाद इसमें इलायची पाउडर डालें। आप चाहें तो इसमें ड्राई फ्रूट काट कर भी डाल सकते हैं। ड्राई फ्रूट बारीक काटें, ज़्यादा मोटे ना रखें। और इसे थोड़ी देर ढाँक कर रख देंगे। अब एक नॉन स्टिक तवा गरम करेंगे या आप लोहे के गरम तवे पर भी बना सकते हैं। इसमें घी डालेंगे और इस घोल को फैला देंगे। अच्छे से फैलाने के बाद इसमें धीमी आंच पर इसे एक साइड से सेकेंगे। फिर इसके पलट के घी लगाएँगे और दोनों साइड अच्छा क्रिस्प होने तक सेक लेंगे। लीजिए तैयार है गेहूँ के आटे का Meetha Cheela.